यदि आपके मन में भी डाउट है कि CBSE के टर्म वाइज एग्ज़ाम क्या है, CBSE किस तरीके से ये एग्ज़ाम लेने वाला है, कितने टर्म में एग्ज़ाम होंगे, ये एग्ज़ाम कब कब होगा, कितने मार्क्स का होगा, डिफरेंट टाइप्स के क्वेश्चंस क्या होंगे, कितने ड्यूरेशन का ये एग्ज़ाम होगा, साथ ही में यदि ये टर्म वाइज एग्ज़ाम कंडक्ट ना हो पाए तब क्या होगा, यदि ये सब डाउट आपके मन में भी हैं तो ये वीडियो आपके लिए है। बने रहिए इस वीडियो में मेरे साथ, हम डिस्कस करेंगे इन सारे क्वेश्चंस को और डाउट भी आपके सारे ही क्लियर हो जाएंगे। तो यहाँ पर मेरे पास CBSE का एक नोटिफिकेशन है। ये सर्कुलर CBSE ने फिफ्थ जुलाई 2021 को दिया था। इसमें CBSE ने बोला था कि CBSE क्लास 10 और क्लास 12 के लिए टर्म वाइज एग्ज़ाम लेने जा रही है। ये term wise exam class ninth के लिए और क्लास इलेवेंथ के लिए भी होंगे। हम जो यहाँ पर डिस्कस करने जा रहे हैं वो क्लास इलेवेंथ और ट्वेल्थ के लिए डिस्कस करने जा रहे हैं। सेम ही क्लास नाइन्थ और टेंथ के लिए भी एप्लीकेबल होगा। तो यहाँ पर इस नोटिफिकेशन को हम अच्छे से समझेंगे, CBSE ने क्या-क्या बताया है। यहाँ पर मैंने मेन मेन पॉइंट्स को हाईलाइट किया हुआ है, तो सारी ही चीज़ों को हम अच्छे से डिस्कस करेंगे। इसके बाद हम एक टेबल के फॉर्म, फॉर्म में समझेंगे कि किस तरीके से CBSE इन एग्ज़ाम को लेने वाला है, क्या-क्या मार्क्स होंगे और ये कब कब होंगे। तो पहली बात, ये CBSE क्यों लेने लेके आ रहा है term wise exam? Because of COVID nineteen. Last year क्या हुआ था, COVID 19 की वजह से एग्ज़ाम नहीं हो पाए, जिसकी वजह से इंटरनल एग्ज़ाम के बेसिस पर और टेंथ और इलेवेंथ के रिजल्ट के बेसिस पर ट्वेल्थ का रिजल्ट दिया गया। तो यहाँ पर CBSE ने जो last year के एग्ज़ाम थे उनको कैंसिल करा था। साथ ही में अब यहाँ पर ऐसी ज़रूरत पड़ी CBSE को कि उसको कुछ अल्टरनेटिव वे ढूंढना था ताकि आप लोगों का जो इलेवेंथ और ट्वेल्थ में है उनका एग्ज़ाम कंडक्ट किया जा सके, जो कि खासकर ट्वेल्थ में है बोर्ड एग्ज़ाम में, उनका कोई ना कोई एग्ज़ाम कंडक्ट किया जा सके बोर्ड वाला, ताकि उसके बेसिस पर ट्वेल्थ का रिज़ल्ट दिया जा सके। तो CBSE ने डिसाइड किया कि 2021 और 22 के लिए जो अभी एग्ज़ाम बोर्ड के होंगे उसको टर्म वाइज डिवाइड किया जाए, जैसे कि टर्म वन और टर्म टू में, term one and term two. तो यहाँ पर दो टर्म में एग्ज़ाम किए जाएं, बोर्ड एग्ज़ाम दो टर्म में होंगे। दोनों ही टर्म में 50% सिलेबस आएगा, पहले में आधा सिलेबस आएगा, फिर बचा हुआ आधा सिलेबस टर्म टू में आएगा। तो इस तरीके से CBSE ने इसको डिवाइड किया है। तो ये स्पेशल स्कीम अभी CBSE ने सिर्फ 21-22 के लिए दी है। हो सकता है ये आगे भी आने वाले सालों में CBSE कंटिन्यू रखे, लेकिन अभी इसने बोला है कि ये स्पेशल स्कीम 2021 और 22 के लिए है। तो यहाँ पर CBSE ने दो टर्म में आपके एग्ज़ाम को डिवाइड कर दिया है, जिसमें 50% सिलेबस हर एक टर्म में आएगा।
अब ये बोर्ड कंडक्ट करेगा दोनों ही टर्म के एग्ज़ाम को और डिवाइड कर देगा सिलेबस को कि किस तरीके से ये एग्ज़ाम कंडक्ट होंगे, कितना सिलेबस टर्म वन में आएगा और कितना सिलेबस टर्म टू में आएगा। अब यहाँ पर सेकंड पॉइंट में CBSE बोल रहा है कि ये रैशनलाइज्ड कर देगा सिलेबस को, जैसे कि इसने last year किया था उसी अकॉर्डिंगली ये सिलेबस को रिड्यूस कर देगा। ये नए सिलेबस भी CBSE ने दे दिए हैं, यदि आपको नए सिलेबस देखना है तो डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, जो रिड्यूस सिलेबस है आप जाके वहाँ पर देख सकते हैं। अब यहाँ पर CBSE बोल रहा है efforts will be made to make internal assessment practical project work more credible and valid. तो क्या होगा यदि आपके एग्ज़ाम नहीं हो पाते हैं, तब वो इंटरनल एग्ज़ाम के बेसिस पर रिज़ल्ट देगा। तो वो बोल रहा है कि इंटरनल जो असेसमेंट होता है स्कूल्स अपने अकॉर्डिंग लेते हैं, उसको मोर credible बनाएगा, मोर विश्वसनीय बनाएगा, ज़्यादा से ज़्यादा विश्वसनीय बनाएगा, ताकि उस पर लोगों को भरोसा हो सके कि लोगों को जितने भी बच्चों के मार्क्स आ रहे हैं वो सही मार्क्स आ रहे हैं। अब यहाँ पर है डिटेल्स ऑफ करिकुलम ट्रांजैक्शन, किस तरीके से करिकुलम आगे बढ़ेगा, आप लोग का जो भी सिलेबस है वो कंप्लीट किया जाएगा। तो स्कूल्स क्या करेंगे, स्कूल्स अभी ऑनलाइन एजुकेशन प्रोवाइड कर रहे हैं और आगे भी ऑनलाइन ही प्रोवाइड करते रहेंगे जब तक अथॉरिटीज़ परमिट नहीं करती स्कूल खोलने के लिए। इलेवेंथ और ट्वेल्थ की हम बात करें तो जो इंटरनल असेसमेंट है, आपके जो इंटरनल एग्ज़ाम है वो भी कंटिन्यू रहेंगे, जैसे मंथली टेस्ट होते हैं या पीरियोडिक टेस्ट होते हैं जो एक स्कूल लेता है वो कंटिन्यू रहेंगे। साथ ही में ये इंटरनल असेसमेंट है ये बहुत ही इंपॉर्टेंट बन जाता है, क्योंकि CBSE ने बोला है कि ये जो सारे इंटरनल असेसमेंट हैं जो आप एग्ज़ाम कंडक्ट करा रहे हैं स्कूल वाले, वो सारे ही CBSE के वेब पोर्टल पर अपलोड करना पड़ेंगे। यहाँ पर देखिए CBSE ने बोला है school would create student profile for all assessment undertaken over the year and retain the evidence in digital format. School have to upload the marks of internal assessment on the CBSE IT portal. CBSE के IT portal पर ये मार्क्स अपलोड करना पड़ेंगे स्कूल्स को। तो आप जो भी इंटरनल एग्ज़ाम दे रहे हैं उसको अच्छे से दीजिए, क्योंकि हो सकता है आपका फाइनल जो बोर्ड का रिज़ल्ट है वो इस पर पूर्णतः डिपेंड करे, पूरी तरीके से इस पर डिपेंड कर सकता है। Guidelines for internal assessment for all the subject will also be released along with the rationalized term wise divided syllabus for the year 2021-22। तो जिस तरीके से ये एग्ज़ाम लिए जाना है इंटरनल असेसमेंट, उसके लिए भी कुछ गाइडलाइंस CBSE आगे आने वाले टाइम में देगा और उसके अकॉर्डिंगली, अ, सारे ही स्कूल बच्चों के एग्ज़ाम्स लेंगे और उसको CBSE के पोर्टल पर अपलोड करेंगे। ऐसा इसलिए ताकि सारे ही स्कूल सिमिलर एग्ज़ाम्स कंडक्ट करा सकें। कई स्कूलों में पीरियोडिक टेस्ट होते हैं, कई में मंथली टेस्ट होते हैं, तो CBSE कुछ ऐसी गाइडलाइन लाएगा ताकि सारे school same type of exams conduct करा सकें, ताकि सारे ही बच्चों के मार्क्स एग्जैक्टली सिमिलर कंडीशन में उनको मिल सकें। साथ ही में CBSE Question Bank भी देगा कुछ क्वेश्चंस के लिए, टीचर्स को ट्रेनिंग देगा इस तरीके के एग्ज़ाम कराने के लिए, ताकि मोर reliable और वैलिड इंटरनल असेसमेंट किया जा सके। तो Question Bank की लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, वहाँ पर CBSE ने बहुत सारे क्वेश्चंस दिए हुए हैं, बहुत सारे सब्जेक्ट के और अदर सब्जेक्ट के भी वो धीरे-धीरे अपलोड कर देगा। तो वहाँ पर जाकर आप इन क्वेश्चंस को डाउनलोड कर सकते हैं, Question Bank को, कि किस तरीके के क्वेश्चंस CBSE आपसे पूछ सकता है। अब हम डिस्कस कर लेते हैं दो different terms, term one examination and term two examination. So term one examination आपका नवंबर दिसंबर में होगा, नवंबर दिसंबर 21 में होगा। तो क्या होगा यहाँ पर, जो क्वेश्चन पेपर है वो CBSE देगा और जो क्वेश्चन पेपर है वो एमसीक्यू या मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस टाइप के क्वेश्चंस उसमें होंगे। ये 90 मिनट का होगा और इसमें 50% सिलेबस आएगा। जो भी आपका सिलेबस है उसको आधा कर दिया जाएगा, वो आधा सिलेबस यहाँ पर आएगा। तो यहाँ पर आपको एक बात याद रखनी है कि ये जो आधा सिलेबस है सिर्फ एमसीक्यू टाइप आएगा, यहाँ पर थ्योरेटिकल क्वेश्चंस नहीं आएंगे। बचा हुआ आधा सिलेबस टर्म टू में आएगा, वहाँ पर थ्योरेटिकल टाइप क्वेश्चन आएंगे। तो आधे सिलेबस में आपको सिर्फ एमसीक्यू प्रैक्टिस करना है। Question paper will be send by the CBSE to the school. CBSE question paper school को देगा। स्कूल उसके बाद आप जो आंसर्स देंगे ओएमआर सीट में उसको स्कैन करके CBSE के पोर्टल पर अपलोड करेगा। साथ ही में स्कूल आपकी जो ओएमआर सीट है उसको चेक करके उसके मार्क्स भी अपलोड कर सकता है। यहाँ पर दिया हुआ है उसने, evaluate and marks obtained will be uploaded by the school on the very same day. जिस दिन एग्ज़ाम होगा उसी दिन अपलोड हो जाएंगे। और आप इस बात से बिल्कुल बेफिक्र रहिए कि ये जो एग्ज़ाम होगा वो इंटरनल जैसा नहीं होगा, ये बोर्ड एग्ज़ाम की तरह ही होगा, क्योंकि यहाँ पर सुपरविज़न किया जाएगा एक्सटर्नल सेंटर सुपरिंटेंडेंट के द्वारा और ऑब्जर्व, ऑब्जर्वर्स के द्वारा, जो कि CBSE अपॉइंट करेगा। तो जैसे बोर्ड एग्ज़ाम होते थे वैसे ही ये होगा, बस यहाँ पर जो क्वेश्चंस आएंगे वो बाहर से आएंगे और एमसीक्यू टाइप क्वेश्चंस आएंगे। सेकेंड टर्म में क्या होगा, सेकेंड टर्म में जो बचा हुआ 50% सिलेबस है वो आएगा और यहाँ पर जो एग्ज़ाम होगा वो टू आवर्स का एग्ज़ाम होगा, जो कि मार्च अप्रैल 22 में होगा, जो कि ईयर एंड एग्जामिनेशन जैसा ही होगा। यहाँ पर जो क्वेश्चंस आएंगे वो थ्योरेटिकल क्वेश्चंस ही आएंगे।
तो यहाँ पर CBSE ने बताया है कि in case the situation is not conducive for normal descriptive examination, यदि जो डिस्क्रिप्टिव एग्जामिनेशन होता है आपका नॉर्मल, जो कि मार्च अप्रैल में होगा, यदि वो नहीं हो पाया तो 90 minute MCQ based questions conduct करा दी, करा दिए जाएंगे आपके लिए टर्म टू में भी। तो जो एमसीक्यू क्वेश्चन है वो टर्म टू में भी हो सकते हैं। अब ये जो यहाँ पर CBSE ने बोला है कि यदि ये स्कूल ओपन नहीं होंगे तो फिर ये वाले क्वेश्चंस कैसे कराए जाएंगे, तो हो सकता है कि आपको घर से भी ये करने के लिए बोल दिया जाए ऑफलाइन मोड में, लेकिन फिर इसका वेटेज जो कि फाइनल रिजल्ट में ऐड होगा उसको कम रखा जाएगा। यहाँ पर आप देखेंगे कि टर्म वन का जो वेटेज है प्लस टर्म टू का फाइनल एग्ज़ाम में ओवरऑल स्कोर में ये दोनों ही ऐड होंगे। अब यहाँ पर आप समझ चुके हैं कि टर्म वन और टर्म टू में किस तरीके के एग्ज़ाम्स होने वाले हैं। अब हम यहाँ पर देख लेते हैं जो CBSE ने यहाँ सिक्स्थ पॉइंट में दिया हुआ है कि क्या होगा यदि डिफरेंट सिचुएशंस की हम बात करें कि ये जो टर्म वाइज एग्ज़ाम है ये भी आप स्कूल कंडक्ट इसको ना करा पाए क्योंकि अथॉरिटीज़ परमिशन ना दें, तब क्या होगा। तब यहाँ पर चार केस बनते हैं। पहला केस होता है कि टर्म वन और टर्म टू एग्ज़ाम दोनों ही एग्ज़ाम कंडक्ट करा लिए जाएं। दूसरा केस बनता है कि the situation of pandemic forces complete closure of schools during the November December. So November December जिसमें टर्म वन होना है, तब सिचुएशन परमिट ना करे और सारे स्कूल क्लोज रहें तो क्या होगा। और दूसरा बनता है कि मार्च अप्रैल में नहीं हो पाए, टर्म वन हो जाए टर्म टू ना हो पाए। और लास्ट केस बनता है कि दोनों ही टर्म ना हो पाए, तो इस केस में क्या होगा। तो यदि नवंबर दिसंबर में जब टर्म वन एग्ज़ाम आपका होने वाला है, तब यदि स्कूल ओपन नहीं होते हैं तब क्या होगा, तब आप टर्म वन के एमसीक्यू हैं जो CBSE ही प्रोवाइड करेगी उसको आपको घर पर दे दिया जाएगा ऑफलाइन मोड में, ऑनलाइन मोड में आप उसको घर से कर सकते हैं, स्कूल ना आते हुए ऑनलाइन मोड पर उसको सबमिट कर सकते हैं, लेकिन इसका वेटेज फिर जो फाइनल एग्ज़ाम में जुड़ेगा वो कम रहेगा। सिमिलरली यदि मार्च अप्रैल वाला नहीं होता है एग्ज़ाम, नवंबर दिसंबर में हो जाता है, तो मार्च अप्रैल वाला भी आप घर से दे सकते हैं और इसमें क्या होगा फिर इसका वेटेज भी कम लिया जाएगा। और इसके बाद in case the situation of the pandemic forces complete closure, term one और टर्म टू दोनों नहीं होते हैं तब क्या होगा, तब जो इंटरनल असेसमेंट है टर्म वन और टर्म टू एग्ज़ाम जो भी स्कूल ने आपसे ऑनलाइन मोड में लिए हैं, उसके अलावा जो भी इंटरनल असेसमेंट लिए हैं उसके अकॉर्डिंगली रिजल्ट आपको प्रोवाइड किया जाएगा।
अच्छा, अब हम इन सब को देख चुके हैं, ये पूरा लेटर था CBSE का। अब हम बात कर लेते हैं एक टेबल के फॉर्मेट में, आपको फिर से इन सारी चीज़ों को अच्छे से डिस्कस करके एक बार बता देता हूँ मैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर मैंने सारे ही टर्म्स आपके बता दिए कि किस तरीके से एग्ज़ाम होगा। तो CBSE term wise exam दो टर्म्स में होंगे, टर्म वन और टर्म टू। टर्म वन में फिफ्टी परसेंट सिलेबस आएगा, टर्म टू में भी फिफ्टी परसेंट सिलेबस आएगा। मार्क्स किस तरीके से डिवाइडेड होंगे? थर्टी फाइव मार्क्स आपके रहेंगे टर्म वन में, थर्टी फाइव मार्क्स रहेंगे टर्म टू में। प्रैक्टिकल भी फिफ्टीन फिफ्टीन मार्क्स का रहेगा। तो यहाँ पर ये टोटल मार्क्स सेवेंटी, यहाँ पर थर्टी, तो टोटल हंड्रेड मार्क्स यहाँ पर आपके हो जाएंगे। फिफ्टी परसेंट सिलेबस यहाँ पर टर्म वन में रहेगा और नेक्स्ट बचा हुआ fifty percent syllabus term two में रहेगा। टाइमिंग किस तरीके से रहेगी? नाइन्टी मिनट का पेपर यहाँ पर टर्म वन में होगा और टू आवर का पेपर टर्म टू में होगा। जो टर्म वन में पेपर होगा वो नवंबर दिसंबर ट्वेंटी वन में होगा और जो टर्म टू का पेपर होगा वो मार्च अप्रैल ट्वेंटी टू में होगा। जो टर्म वन में है उसमें एमसीक्यू टाइप क्वेश्चंस आएंगे और टर्म टू में नॉर्मल डिस्क्रिप्टिव एग्ज़ाम जो आपका होता था ईयर एंड एग्ज़ाम वैसे ही होगा। अब क्या होगा यदि एग्ज़ाम कंडक्ट ना हो पाए, तो यहाँ पर चार केसेस बनते हैं कि मान लिया कि टर्म वन एग्ज़ाम कंडक्ट हो जाता है और टर्म टू एग्ज़ाम कंडक्ट नहीं हो पाता है, तब क्या होगा? टर्म वन एग्ज़ाम यदि कंडक्ट हो गया तो टर्म वन के बेसिस पर प्लस इंटरनल असेसमेंट के बेसिस पर आपके मार्क्स दिए जाएंगे। इसमें टर्म वन का वेटेज ज़्यादा लिया जाएगा। अगर टर्म वन एग्ज़ाम नहीं हो पाता है, टर्म टू एग्ज़ाम हो जाता है, so term one exam school close रहेंगे तो टर्म वन एग्ज़ाम को ऑनलाइन मोड में आपसे किया ले लिया जाएगा और यहाँ पर जो वेटेज रहेगा उसको टर्म टू एग्ज़ाम को ज़्यादा वेटेज दिया जाएगा आपके फाइनल स्कोर में। अब ऐसा भी हो सकता है कि दोनों ही एग्ज़ाम ना हो पाए, तो इस केस में इंटरनल असेसमेंट जो होगा उसके बेसिस पर आपका रिज़ल्ट बनाया जाएगा। अब ऐसा भी होगा कि यदि दोनों ही term one term two exam हो जाए सक्सेसफुली, तब आपका term one plus term two के बेसिस पर रिज़ल्ट बनाया जाएगा जो कि सेवेंटी प्लस थर्टी मार्क्स का हो जाएगा, जो कि हमने यहाँ पर डिस्कस किया था। तो ये सारी टेबल से आप समझ सकते हैं इससे कि टर्म वन और टर्म टू एग्ज़ाम किस तरीके से कंडक्ट कराए जाएंगे और CBSE किस तरीके से एग्ज़ाम लेगा।
सो आई होप आपको सब कुछ क्लियर होगा। यदि आपको अभी भी कोई डाउट है तो आप मुझसे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। साथ ही में हम टर्म वन और टर्म टू के अलग-अलग जो अभी सिलेबस CBSE ने दिए हैं सब्जेक्ट वाइज, उसमें कंप्यूटर साइंस और इंफॉर्मेटिक्स प्रैक्टिसेस के सिलेबस को हम डिटेल में डिस्कस करेंगे, क्लास 11 और क्लास 12 दोनों के। सो अब हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, जहां पर हम सिलेबस को डिस्कस करेंगे, किस तरीके से सिलेबस डिवाइडेड किया है CBSE ने और किस तरीके से उसमें कौन-कौन से टॉपिक्स को रिमूव कर दिया गया है।